मास्टर वीडियो के माध्यम से, टॉप ट्वेंटी के माध्यम से, Super-50 के माध्यम से मैंने आपको एज पढ़ाया है। तो यहाँ पे देखिए, पहले उदाहरण में आइए, एज में क्या है, एज का इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप सभी को पहले से पता होगा कि आयु में जिस समय का अनुपात दिया रहा है, मैं ऐसे ही बोल देता हूं क्योंकि एज रेशियो ही है, एज जो है एक तरीका से रेशियो का ही एक पार्ट्स है, रेशियो पर ही आधारित है। बस एक दो पॉइंट ध्यान रखना है। आयु संबंधित प्रश्नों में जिस समय का अनुपात रहे, प्रयास करिए कि निश्चित राशि भी उसी समय का होना चाहिए। आयु संबंधित प्रश्नों में जिस समय का अनुपात रहे, निश्चित राशि उसी समय का होना चाहिए, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, जिस समय का अनुपात रहेगा परिणाम उसी समय का प्राप्त होगा। जिस समय का अनुपात रहेगा परिणाम उसी समय का प्राप्त होगा। तो जरा ध्यान दीजिए मेरे बाद, मोहन और सोहन की वर्तमान आयु का योग है, एग्जाम्पल है एक दो, मोहन एंड सोहन, वर्तमान योग कितना है, तो वर्तमान योग है 40 वर्ष। मोहन सोहन का वर्तमान योग है 40 वर्ष। 4 वर्ष पहले उनका अनुपात तीन अनुपात एक। अब 4 वर्ष पहले लिखे हैं तो आपको समझ जाना चाहिए, 4 माइनस लिख दिए हैं तो समझ जाना चाहिए कि 4 वर्ष पहले की बात किया जा रहा है। यदि 4 प्लस लिखेंगे तो समझना चाहिए कि 4 वर्ष बाद की बात किया जा रहा है, पी से प्रेजेंट। तो 4 वर्ष पहले तीन अनुपात एक होगा। अब सवाल ये उठता है कि जिस समय का रेशियो रहे उसी समय का निश्चित राशि होना चाहिए, तभी हम तुलना गुना कर सकते हैं रेशियो के नियम से। तो बोलिए कि सर जी यहाँ पे 4 वर्ष पहले का रेशियो है तो योगफल भी हम 4 वर्ष पहले का ले चलेंगे। तब वर्तमान से 4 वर्ष पहले जाना है तो एक आदमी में 4 घटेगा तो दो आदमी में 4 4 8 घटेगा। वर्तमान से पहले जाएंगे तो घटेगा, वर्तमान से बाद जाएंगे तो बढ़ेगा। इसको समझने के लिए कोई बहुत बड़ी डिग्री की जरूरत नहीं है। तो वर्तमान योग 40 है, 4 वर्ष पहले योग क्या होगा, हम लोग चलते हैं 4 वर्ष पहले योग 40 माइनस 8, क्योंकि दो आदमी का है तो हो गया 32। तो 4 वर्ष पहले योग 32 हो गया निश्चित रूप में, रेशियो के जोड़ेंगे तो 3 1 4 हो गया। योगफल की तुलना योगफल से, उनकी वर्तमान आयु मतलब दोनों की, तो मोहन निकालना है 3 से, सोहन निकालना है 1 से। तो क्या बोले कि जिस समय का रेशियो रहे परिणाम उसी समय का होना चाहिए। तो हम च-, 4 वर्ष पहले का रेशियो था, हम योगफल को भी 4 वर्ष पहले ले गए, दोनों में 4 4 वर्ष घटा। लेकिन अभी जो गुना किए हैं 3 से मोहन का और 1 से सोहन का, तो जो मोहन और सोहन का जो निकलेगा वो 4 वर्ष पहले का एज निकलेगा। जिस समय का अनुपात रहे परिणाम उसी समय का प्राप्त होता है। काटिए, आठ चौका बत्तीस यानी आठ तिया चौबीस वर्ष और आठ इकाई आठ वर्ष, एक 24 वर्ष है एक 8 वर्ष है। ये 4 वर्ष पहले का निकला, लेकिन यहाँ वर्तमान एज निकालना है तो 4 4 दोनों में फिर जोड़ना पड़ेगा, तो 24 और 4 कितना हो जाएगा 28 वर्ष, अब 8 4 कितना हो जाएगा 12 वर्ष। मतलब मोहन 28 वर्ष के और सोहन 12 वर्ष के, मोहन 28 वर्ष के सोहन 12 वर्ष के, यही हम सभी का आंसर हो जाएगा। ऑप्शन तो दिया नहीं है चूंकि उदाहरण वाला क्वेश्चन है, तो मोहन 28 वर्ष सोहन 12 वर्ष। देख लीजिए बढ़िया से, किसी को कोई शंका कोई संशय कोई परेशानी है तो बोलिए, नहीं है तो थोड़ा तेजी में आगे बढ़ते हैं। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आ जाइए, क्वेश्चन नंबर अगला उदाहरण है।
एग्जाम्पल अगला है, करा निशा और मनीषा, ध्यान दीजिएगा, ये भी सेम उसी जैसा है। निशा और मनीषा के वर्तमान आयु का योग, यहाँ भी देखिए वर्तमान योग दिया है, वर्तमान योग कितना है, बत्तीस वर्ष है। अब योग तो वर्तमान दे दिया है, लेकिन अनुपातिक राशि कब का दिया है ये कैसे पता चलेगा? तो बोला छह वर्ष बाद, अब देखिए यहाँ छह वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात होगा छह अनुपात पाँच। अब निश्चित राशि वर्तमान का है और जो रेशियो है वो छह वर्ष बाद का है, तो फिर से हर क्वेश्चन में कॉन्सेप्ट आएगा, जिस समय का अनुपात रहे, रेशियो रहे, उस समय का निश्चित राशि होना चाहिए। तो छह वर्ष बाद का रेशियो दिया हुआ है तो निश्चित राशि को भी छह वर्ष बाद लेकर चलते हैं। वर्तमान में दोनों आदमी का योग बत्तीस है, तो ये तो अनपढ़ आदमी बता देगा कि छह वर्ष बाद योग कितना होगा। तो बोले सर दोनों आदमी में छः छः वर्ष बढ़ जाएगा, यानी बारह वर्ष बढ़ जाएगा, तो छः वर्ष बाद दोनों का योग हो जाएगा चौवालीस वर्ष। अभी बत्तीस है, छः वर्ष बाद चौवालीस वर्ष दोनों का योग हो जाएगा। आप बोल रहे हैं चौवालीस हो जाएगा, छः वर्ष बाद रेशियो दिया हुआ है छः पाँच ग्यारह, योग की तुलना योग से उनकी वर्तमान आयु, निशा निकालना है छः से, मनीषा निकालना है पाँच से, ग्यारह चौक चौवालीस, तो छः चौके चौबीस और चार पचे जो बीस आया, ये आया छः वर्ष बाद का, हमें चाहिए वर्तमान का। तो बोलिए कि सर छः छः वर्ष बढ़ेगा, छः इसमें बढ़ेगा, छः इसमें बढ़ेगा, तो अभी छः तीस वर्ष, निशा तीस वर्ष की हो गई और मनीषा बीस और छः छब्बीस वर्ष की हो गई, सॉरी छः छः घटेगा क्योंकि बाद का ना निकला है, पिछला में चार वर्ष पहले का निकला था तो चार जोड़े थे, कोई भी बता देगा कि छः वर्ष बाद का दिया हुआ है, वर्तमान निकालना है तो छः घटाएंगे, तो छः घटेगा, चौबीस में छः घटेगा अठारह वर्ष और बीस में छः घटेगा चौदह वर्ष, यानी निशा और मनीषा अठारह और चौदह वर्ष की है, निशा और मनीषा अठारह और चौदह वर्ष की है, अठारह और चौदह वर्ष की है। बढ़िया है, दो उदाहरण था इसलिए मैंने बता दिया। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक, आ जाइए मॉडल सॉल्यूशन। मॉडल क्वेश्चन पंद्रह क्वेश्चन है, इसका हम लोग ताबड़तोड़ सॉल्यूशन करते हैं। क्वेश्चन आपको आसानी से दिख रहा होगा। कहता ए बी सी डी चार मित्र है, बहुत बढ़िया है। ए तथा सी की औसत आयु पैंतीस वर्ष है और बी तथा डी की औसत आयु कितना है, चालीस वर्ष है। फिर से आइए, कहता ए बी सी डी चार मित्र हैं, ए तथा सी की औसत आयु पैंतीस वर्ष है, बहुत बढ़िया। बी और डी की औसत आयु चालीस वर्ष है, इसे हमें योगफल निकालेंगे। ये चारों मित्र हैं। क्वेश्चन के अनुसार चलिए तो ए और सी की औसत आयु कितनी है, पैंतीस, तो योगफल हो जाएगा पैंतीस दूनी सत्तर। बी और डी की औसत आयु कितनी है, चालीस, तो योगफल हो जाएगा चालीस दूनी अस्सी। और भी तो यहाँ से ए बी सी डी का योगफल निकल जाएगा।
अच्छा चलिए आगे देख लेते हैं। उसके बाद क्या कह रहा है, यहाँ से हम चाहेंगे तो A plus B plus C plus D बराबर हो जाएगा डेढ़ सौ। अब देख लेते हैं कोई एक के ऑप्शन में डेढ़ सौ रहेगा तो आंसर मार देंगे ऑप्शन ए पचास और चालीस नब्बे अतीस एक सौ बीस बीस एक सौ चालीस डेढ़ सौ नहीं है, तीस बीस पचास और पैंतीस सौ पच्चीस साठ नहीं है डेढ़ सौ, चालीस तीस सत्तर पैंतीस पैंतालीस अस्सी डेढ़ सौ है, चालीस तीस सत्तर ये वाला भी नहीं है, डेढ़ सौ केवल यही वाला जोड़ के आ रहा है तो आंसर हो गया। तो केवल ऑप्शन से ही काम चल गया। आप बोलिए दो तीन ऑप्शन आता जोड़ के डेढ़ सौ, तब जैसे यहाँ पे हमने क्या किया, ए और सी का औसत है पैंतीस तो योगफल निश्चित है, औसत मतलब दोनों का बराबर हिस्सा पैंतीस है तो योगफल पैंतीस दूनी सत्तर। बी और डी का तो ऊपर ए सी बी डी जोड़ेंगे तो A plus B plus C plus D सत्तर अस्सी कितना हो गया डेढ़ सौ, डेढ़ सौ एक ही ऑप्शन है। यदि दो तीन ऑप्शन डेढ़ सौ रहता तो फिर अगला कंडीशन चेक करते क्या, ए और सी का औसत पैंतीस वर्ष मतलब ए और सी जोड़ के होना चाहिए सत्तर, जैसे ए बी सी डी हम ऑप्शन से भी चेक करते ए और सी जोड़ के सत्तर हो रहा है, बी और डी जोड़ के अस्सी होना चाहिए, बी और डी जोड़ के अस्सी हो रहा है, बी सी डी की औसत चालीस मतलब बी सी डी जोड़ के एक सौ बीस होना चाहिए तो जोड़िए हो रहा है। ए तथा डी के आयु का योग बी तथा सी के आयु के योग के बराबर है, तो ए और डी जोड़ेंगे तो पैंतालीस सतीस पचहत्तर पैंतीस और चालीस पचहत्तर हो रहा है कंडीशन। तो ऑप्शन से इजी वे में आप बना सकते हैं, ऑप्शन नंबर सी हो गया। क्लियर है मेरे बहादुरों? चलिए बढ़ जाइए, आ जाइए क्वेश्चन नंबर दूसरा को लपेटते हैं बड़ा ही सिंपल ढंग से। पिता की उम्र पुत्र की उम्र की पांच गुनी है, बहुत बढ़िया बात है। पिता सबसे पहले रेशियो लिख देंगे, पिता की उम्र पुत्र की उम्र की पांच गुनी है, मतलब क्या हुआ इसका, मतलब पुत्र एक है तो पिता पांच है। पिता की उम्र पुत्र की उम्र की पांच गुनी है मतलब पुत्र एक है तो पिता पांच है। दस वर्ष बाद पिता की उम्र पुत्र की उम्र से तिगुनी होगी। यहाँ है, है मतलब वर्तमान, पिता की उम्र पुत्र की उम्र की पांच गुनी है मतलब वर्तमान, मतलब पुत्र एक है तो पिता पांच। और आज से दस वर्ष बाद पुत्र एक तो पिता तिगुनी मतलब तीन। अब एक चार्ज एक चीज एज में, एज में ये स्पेशल दूसरा टाइप हम लोग पढ़े थे, मास्टर वीडियो कभी मौका मिले तो देखिए, नहीं तो Super-50 Super-30 एज का टॉप ट्वेंटी भी करवाएं, देखिए ये सब वीडियो। दो व्यक्तियों के आयु का अंतर हमेशा सेम होता है। यदि आपका भाई दो साल छोटा है तो कुंभ के बेला में खो गया, अस्सी साल बाद मिला तो भी दो ही साल छोटा रहेगा, ऐसा नहीं कि वो खो गया तो बढ़ेगा ही नहीं, समझ रहे हैं। यदि जिंदा है तो यहाँ पे देख लीजिए, दो व्यक्तियों के आयु का अंतर, ऊपर चार नीचे दो, अंतर सेम करने का तरीका नीचे के अंतर से ऊपर, ऊपर के अंतर से नीचे, लेकिन ऊपर चार नीचे दो है तो सिर्फ दो से नीचे गुना करके भी हम सेम कर सकते हैं। देखिए ऊपर चार का अंतर, नीचे तीन दूनी छः, दो एक दो चार का अंतर, अंतर सेम हो गया। गुणा दोनों की वर्तमान, तो वर्तमान से दस साल बाद जाने में दस की वृद्धि, यहाँ देखेंगे पाँच से छः हो गया एक, एक से दो हो गया एक, एक की वृद्धि। पिता की वर्तमान निकालना है पाँच से, पुत्र का वर्तमान निकालना है एक से, तो पिता दस पचे पचास वर्ष।
पचास वर्ष के पिता हो जाएंगे और दस वर्ष के पुत्र हो जाएगा। पिता पचास वर्ष के हो जाएंगे, पुत्र दस वर्ष के। तो निकालना क्या है, दोनों की वर्तमान उम्र, तो पहले पुत्रे दे दिया है दस वर्ष और पचास वर्ष, और तो किसी में दस पचास दिया ही नहीं। आप देख लीजिए, बढ़िया है, दिक्कत है परेशानी है तो बोलिए, और नहीं तो ये सब क्वेश्चन तो सिंपल है, लॉलीपॉप है, कहीं पर से कोई दिक्कत ही नहीं है। आ जाइए क्वेश्चन नंबर तीसरा। सुधा तथा उसके माँ की उम्र का योग तिरसठ साल है। सुधा और माँ वर्तमान योग तिरसठ वर्ष है। चार साल पहले सुधा की माँ की उम्र सुधा से चार गुनी थी। चार वर्ष पहले सुधा एक तो माँ चार। हमने क्वेश्चन ही करा, चार साल पहले माइनस चार लिख दिए। चार साल पहले का एज का रेशियो दिया हुआ है एक अनुपात चार। चार साल पहले सुधा एक तो माँ चार। तो जिस समय का रेशियो है, चार साल पहले का रेशियो है, तो निश्चित राशि को भी हम चार साल पहले लेकर चलेंगे। यहाँ वर्तमान में सुधा और उसकी माता का योग दिया हुआ है तिरसठ, तो चार साल पहले योग कितना होगा? चार साल पहले योग हो जाएगा तिरसठ माइनस आठ, क्योंकि दोनों में चार चार साल घटेगा, तो तिरसठ में से आठ घट गया तो पचपन वर्ष। तो यहाँ योगफल पचपन हो गया, यहाँ योगफल पाँच हो गया। सुधा की माँ की वर्तमान आयु, तो माँ चार से गुना ग्यारह पचे पचपन, ग्यारह चौक चौवालीस, लेकिन ये चौवालीस जो निकला वो चार साल पहले का निकला, हमें वर्तमान चाहिए तो चार और जोड़ेंगे तो हो गया अड़तालीस वर्ष। ये जोड़ने घटाने वाला फंडा ही बहुत सारे बच्चे समझ नहीं पाते हैं, जिसके कारण उनको लगता है कि ये हार्ड है, जबकि सब जान रहा है कि चार वर्ष पहले का यदि निकला, वर्तमान निकालना है चार जोड़ देंगे। क्लियर है? <clears throat> आगे बढ़ते हैं, बढ़ते चलिए तूफानी अंदाज में, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। आ जाइए चौथा नंबर क्वेश्चन, मजेदार है, लॉलीपॉप है। कह रहा है मेरे बहादुरों कि ए और बी की वर्तमान आयु का योग 110 वर्ष है, 20 वर्ष पहले उनकी आयु का अनुपात माइनस बीस लिख दिया, 20 वर्ष पहले उनकी आयु का अनुपात था चार अनुपात तीन, और क्वेश्चन कह रहा है कि वर्तमान योग 110 वर्ष है, फिर सेम पीछे जैसा क्वेश्चन, वर्तमान योग है 110 वर्ष। एज का नियम क्या कहता है कि जिस समय का अनुपात रहे, जिस समय का रेशियो रहे, परिणाम उसी समय का होना चाहिए। तो यहाँ रेशियो है 20 वर्ष पहले का। अब सोचिए किसी की आयु वर्तमान में दे, 20 वर्ष पहले उसका आयु ले जाना है तो 20 घटाइएगा, लेकिन यहाँ दोनों में 20 वर्ष पहले ले जाना है, तो 20 वर्ष पहले योग 110 माइनस चालीस सत्तर वर्ष, 110 माइनस चालीस सत्तर वर्ष। अब योग यहाँ सत्तर, यहाँ चार तीन सात, योग की तुलना योग से निकालना एक ही आयु तो चार से, सात है सत्तर, दस होके चालीस, चालीस हुआ तो बीस साल पहले हुआ, बीस और जोड़ना पड़ेगा, यानी साठ वर्ष। कितना हो जाएगा? साठ वर्ष।
क्लियर है? किसी भी बहादुर को कोई दिक्कत है तो बोलिए। नहीं ना, साठ वर्ष आ गया ना आंसर, साठ वर्ष है ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, क्वेश्चन नंबर चौथा में पहुंचे, पांचवा में। ये क्वेश्चन भी बड़ा प्रचलित है और सभी एग्जाम में पूछा जाता है, भी आई। कमला की शादी छह साल पहले हुई, इसका अर्थ ये हुआ कि वर्तमान में जो कमला का एज है और उसके शादी के समय का एज है उसमें अंतर छह वर्ष का हो गया। मतलब कमला का जिस समय शादी हुआ था उस समय से छह वर्ष बीत चुका है। तो बोल रहा है कमला की शादी छह वर्ष पहले हुई, छह साल पहले हुई, आज उसकी उम्र शादी के समय की उम्र का एक पूर्णांक एक बटा चार यानी पांच बटा चार गुनी। तो आज उनकी उम्र शादी के समय, आज मतलब वर्तमान, शादी के समय के एज का, शादी के समय में क्या लगा तो ये चार, तो वर्तमान में पाँच। ऐसे भी वर्तमान में शादी के समय से तो ज़्यादा एज हो जाएगा। उसके लड़के की उम्र, मतलब कमला के लड़के की उम्र, उसकी वर्तमान उम्र का एक बटा दस है, तो लड़के की उम्र क्या है? तो पहले कमला की वर्तमान उम्र निकाल लेते हैं। बोले सर कमला शादी के समय चार थी, वर्तमान में पाँच, क्योंकि पाँच बटा चार बोल रहा है शादी के समय, और शादी छः साल पहले हुई थी, यानी वर्तमान और शादी के समय की आयु में अंतर छः साल है, और रेशियो में अंतर कितना का है, एक का। अंतर की तुलना अंतर से, कमला का वर्तमान निकालना है तो पाँच से, तो कमला तीस वर्ष हो गई, कमला वर्तमान तीस वर्ष, लेकिन उसके लड़के की आयु पूछ रहा है, और लड़का जो है कमला की आयु का एक बटा दस है, तो तीस का एक बटा दस, तो जैसे ही तीस लाए तो माइंड में आ जाएगा कि आंसर अब तीन वर्ष होगा, यानी उसका लड़का कै वर्ष का होगा, तीन वर्ष होगा। कभी कभी ऐसे बोल देगा कि दो वर्ष के बाद लड़का कै वर्ष का होगा, तो वर्तमान में तीन होगा, दो साल के बाद तीन दो पाँच हो जाएगा। कुछ भी पूछ सकता है बाद या पहले। तो कमला तीस वर्ष और लड़का उसका एक बटा दस है, तो आराम से एक सॉरी तीन वर्ष। आ जाइए क्वेश्चन नंबर छठा। <clears throat> पिछले वर्ष रवि की आयु किसी संख्या के वर्ग के बराबर थी। यहां पे सोचने वाला क्वेश्चन है, इसी को रीजनिंग कहते हैं। पिछले वर्ष रवि की आयु किसी संख्या के वर्ग के बराबर थी और अगले वर्ष वह घन के बराबर हो जाएगी। उसकी आयु दोबारा किस वर्ष संख्या के घन किस संख्या के घन के बराबर होगी, इसके लिए उसे कितने समय का इंतजार करना होगा। अब सोचिए कितना लें, कितना लें, मतलब अभी वर्तमान में रवि की आयु कितना है कि उसमें अगले वर्ष एक के जोड़ेंगे तो घन बन जाएगा, एक घटाएंगे तो वर्ग बन जाएगा। तो बोलिए कि सर सोचिए, सोचने वाला क्वेश्चन है क्योंकि इसमें मैथमेटिकल दिमाग नहीं लगेगा। रवि की वर्तमान आयु, देखिए स्क्वायर और क्यूब कुछ ही संख्या ना है तो सोचना आसान है। यहाँ हम रवि की आयु यदि हम 26 वर्ष लेते हैं तो देखिए अगले साल मतलब एक वर्ष के बाद 27 वर्ष हो जाएगा, जो कि निश्चित रूप से तीन का क्यूब है, किसी संख्या का घन है। पिछले वर्ष उसकी आयु 25 वर्ष थी, जो निश्चित रूप से किसी का वर्ग है। इसका मतलब निश्चित है कि वर्तमान में जो रवि है वो 26 वर्ष का है।
और कोई संख्या उठा के देख लीजिए कि उसके एक साल बाद अगले साल जस्ट घन होना मुश्किल है, उसके एक साल पहले जस्ट वर्ग होना मुश्किल है। केवल छब्बीस लेंगे तभी होगा। छब्बीस लेंगे अगले साल सत्ताईस हो जाएगा, जो कि तीन का घन है, उसके पिछले साल पच्चीस, जो कि पाँच का स्क्वायर है। तो यही तो बोल रहा है कि रवि की आयु की संख्या के वर्ग के क्या पिछले वर्ष वर्ग के बराबर थी और अगले वर्ष वह एक घन के बराबर हो जाएगी। यानी रवि अभी छब्बीस वर्ष का है ना, पिछले वर्ष वर्ग के बराबर अगले वर्ष घन के बराबर हो जाएगी। अब अगला साल किसी संख्या का घन हो, अगला घन हो, उसके लिए रवि को कितना वर्ष बर्दाश्त करना होगा? तो बोले सर अगला साल तो तीन का घन होगा, लेकिन उसके बाद दोबारा घन होने के लिए उसको चार का घन करना होगा, तो चार का घन चौंसठ होगा, तो छब्बीस से चौंसठ वर्ष में जाने के लिए उसको अड़तीस साल का इंतजार करना होगा, अड़तीस साल का इंतजार करना होगा, क्योंकि अभी वो छब्बीस साल का है, तभी वो बोल रहा है कि पिछले वर्ष किस संख्या का वर्ग था, अगले वर्ष किस संख्या का घन हो जाएगा, तो उसके बाद में वो किसी का घन हो, इसके लिए अब कितने वर्ष का इंतजार करना होगा दोबारा किस संख्या के घन होने के लिए, दोबारा किसी संख्या तक, एक बार तो तीन का घन हो रहा है सत्ताईस, अब चार का ना घन होगा चौसठ, अड़तीस वर्ष का इंतजार करना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर बी हो गया, क्लियर है मेरे सारे शेर बहादुर आ जाइए। क्वेश्चन नंबर सात आइए। एक पिता की उम्र अपने बड़े लड़के की उम्र की दुगनी है। पिता सोचने वाला भी भी आई क्वेश्चन नहीं, बराबर रिपीट होता है, पहले पूरा पढ़िए। पिता की उम्र बड़े लड़के की दुगनी है, दस वर्ष बाद पिता की उम्र छोटे लड़के की तिगुनी हो जाएगी। अब ये तो रेशियो से बनना मुश्किल है, कुछ ना कुछ तो मानना पड़ेगा, क्योंकि देखिए वर्तमान में बड़े लड़के से दुगनी है, दस पर पूर्व बड़े लड़के से ही तिगुनी रहता तो हम लोग अंतर सेम करते हैं, लेकिन एक बार बड़े लड़के की दुगनी है, देखिए एक पिता की उम्र बड़े लड़के की दुगनी है वर्तमान में है, मतलब दुगनी वर्तमान, दस वर्ष बाद छोटे लड़के की उम्र की तिगुनी होगी यदि उनके दोनों लड़कों की वर्तमान उम्र में पंद्रह वर्ष का अंतर है, यहाँ से पता चलेगा, मतलब जितना छोटा लड़का होगा उससे बड़ा लड़का पंद्रह ज़्यादा होगा, या जितना बड़ा लड़का होगा उससे छोटा लड़का पंद्रह कम होगा, तो पंद्रह के अंदर है तो पिता की वर्तमान उम्र, तो ऐसा करते हैं ना, पिता बड़े लड़के छोटे लड़के, ऐसा करते हैं छोटा लड़का को वर्तमान में हम एक्स मान लेते हैं, तो स्वाभाविक है बड़ा लड़का एक्स प्लस पंद्रह हो जाएगा, क्योंकि दोनों में अंतर पंद्रह वर्ष है, तो अंतर मतलब बढ़ के ना बड़ा होगा, छोटा लड़का एक्स तो बड़ा एक्स प्लस पंद्रह हो जाएगा, और पिता वर्तमान में है जो बड़े लड़के का दुगना है, बड़े लड़के का दुगना, इसका दुगना करेंगे तो टू एक्स प्लस तीस हो जाएगा। अब कह रहा है क्या, दस वर्ष बाद यानी प्लस दस, दस वर्ष बाद, दस वर्ष बाद पिता की उम्र छोटे लड़के की दुगनी, तो दस वर्ष बाद पिता की उम्र को लेकर चलिए और छोटे लड़के की उम्र को, तब वर्तमान में देखिए फिर से आइए, कहता पिता की उम्र बड़े लड़के की दुगनी है, दस वर्ष बाद छोटे लड़के की दुगनी होगी, लेकिन दोनों भाइयों में अंतर है पंद्रह वर्ष का, तो हम छोटा लड़का एक्स माने बड़ा लड़का एक्स प्लस पंद्रह, हमेशा तो पंद्रह का अंतर रहेगा। पिता वर्तमान में बड़े लड़के के दुगना है तो इसका दुगना टू एक्स प्लस तीस। अब दस वर्ष बाद ले चलते हैं पिता और छोटे लड़के को, तो दस वर्ष बाद ले चलेंगे तो दस यहाँ जुटेगा और दस यहाँ जुटेगा, इसको रहने देते हैं, इससे कोई मतलब नहीं है दस वर्ष बाद में।
तो दस वर्ष बाद ये हो जाएगा टू एक्स प्लस चालीस, पिता टू एक्स प्लस चालीस, और पुत्र हो जाएगा एक्स प्लस दस। तो अब कंडीशन कर रहा है कि दस वर्ष बाद पिता की उम्र छोटे लड़के की तिगुनी होगी, मतलब दस वर्ष बाद जो पिता होंगे वो छोटे लड़के के तीन गुने के बराबर होंगे। तो यहाँ से अब एक्स का मान निकालेंगे, काम हो गया और क्या। टू एक्स प्लस चालीस बराबर ब्रैकेट तोड़ेंगे थ्री एक्स प्लस तीस, टू एक्स जाके उधर घटेगा थ्री एक्स में तो एक्स, दस आके इधर घटेगा तो कितना हो गया दस, यानी एक्स बराबर दस। अब छोटका लड़का क्या आयु पूछेगा तो दस वर्ष हो गया, बड़का पूछेगा दस और पंद्रह पच्चीस वर्ष हो गया, पिता पूछेगा दस दूनी बीस और तीस, यानी दो गुना दस और प्लस तीस, बीस और तीस पचास वर्ष। तो पिता की वर्तमान आयु हो गया पचास वर्ष, जो ऑप्शन नंबर ए दर्शा रहा है। तो देख रहे हैं चालाकी किस तरीका से आप क्वेश्चन को रौंद डाल रहे हैं। तो ये क्वेश्चन भी वीवीआई है, सभी सिलेक्टेड क्वेश्चन है जो बराबर हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। आ जाइए मेरे शेर बहादुरों, क्वेश्चन नंबर आठ को देखते हैं। पांच वर्ष पूर्व संगीता की मां की उम्र संगीता की उम्र की तिगुनी थी, पांच वर्ष बाद संगीता की उम्र की दुगनी हो जाएगी। तो संगीता की वर्तमान उम्र सिंपल है यार, पांच वर्ष पूर्व संगीता और माँ, तो पांच वर्ष पूर्व माइनस पांच लिख दिए। संगीता की माँ की उम्र संगीता की तिगुनी मतलब संगीता एक तो माँ तीन। पांच वर्ष बाद संगीता की उम्र की दुगनी मतलब संगीता एक तो माँ दो। रेशो प्रकट करना जान रहे हैं तो काम हो गया। पांच वर्ष पूर्व से पांच वर्ष बाद जाना है, आठ वर्ष बाद से चार वर्ष पहले आना है, कभी से कभी जाना है, लेकिन दो व्यक्तियों के आयु का अंतर सेम होगा। माँ यदि एक बार जितना बड़ा हो गई, चौबीस साल पच्चीस साल बीस साल, उतना बड़ा हमेशा रहेगी, यानी अंतर सेम, ऊपर दो का अंतर नीचे का एक का अंतर, तो ऊपर के अंतर से नीचे गुना, नीचे के अंतर से ऊपर गुना, अंतर सेम हो गया। देखिए एक एक एक, तीन एक तीन, दो का अंतर, दो दो दूनी चार, दो का अंतर। पांच साल पहले से पांच साल बाद जाने में दस वर्ष का अंतर, से पांच साल से वर्तमान आवे में पांच साल बढ़ेगा, पांच साल बाद और जाना है तो दस साल बढ़ेगा, तो यहाँ दस की वृद्धि, यहाँ देखिए एक की वृद्धि, तीन इकाई तीन से चार हो गया, एक इकाई एक से दो हो गया, एक की वृद्धि, तो वृद्धि की तुलना वृद्धि से। अब हमें चाहिए संगीता की वर्तमान उम्र, तो यहाँ तो वर्तमान डायरेक्ट किसी का नहीं निकलेगा। जैसे यदि संगीता एक है या दो है, तो यदि हम एक से गुना करते हैं तो पाँच साल पहले का निकलेगा, तो पाँच जोड़ना पड़ेगा। यदि हम दो से गुना करते हैं तो पाँच साल बाद का निकलेगा, तो पाँच घटाना पड़ेगा, तभी तो वर्तमान निकलेगा। तो संगीता निकालना एक से, यानी दस इकाई दस वर्ष, यही निकला पाँच साल पहले, हमें वर्तमान चाहिए तो पाँच वर्ष और जोड़िए, यानी संगीता वर्तमान में पंद्रह वर्ष की है, संगीता वर्तमान में पंद्रह वर्ष की है। क्लियर है? एक ही टाइप का क्वेश्चन बनाएंगे तो स्पीड बढ़ेगा, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। सबसे बड़ी बात होती है कि जब किसी बुक को खत्म करते हैं तो अद्भुत कॉन्फिडेंस आता है कि हम कुछ पढ़े हैं। दस वर्ष पूर्व ए और बी की औसत आयु बीस वर्ष थी, बहुत आसान।
दस वर्ष पूर्व ए और बी की औसत आयु कितना थी? बीस वर्ष। आज ए और बी सी की औसत आयु तीस वर्ष है तो इतना रेशियो लिखने की कोई ज़रूरत नहीं। हमें हमेशा वर्तमान लेके चलना है, ठीक है। दस वर्ष पूर्व ए और बी की औसत आयु तो हम योगफल निकाल लेते हैं। औसत बीस थी तो वर्तमान निकालना है तो वर्तमान में तीस हो जाएगा। वर्तमान में दोनों का औसत तीस हो जाएगा, क्योंकि दस वर्ष पहले दोनों बीस बीस वर्ष के औसत मतलब दोनों का बराबर हिस्सा बीस वर्ष, तो वर्तमान में हो जाएगा तीस औसत, तो योगफल हो जाएगा तीस दूनी साठ। अब वर्तमान में ए बी से का औसत भी तीस से हो गया, तीस तिया नब्बे। पूछ रहा सी की आयु, नीचे वाला सुपर वाला घटा दीजिए, ए कट गया बी घट गया, सी बराबर नब्बे में से साठ गया तीस वर्ष, तो तीस वर्ष हो गया हम सभी का ऑप्शन नंबर बी। क्या कोई शंका है, कोई संशय है, कोई परेशानी है तो बोलिए, और नहीं है तो छोड़ दीजिए। कहता है एक लड़की तथा उसकी माता की आयु का योग छप्पन वर्ष है, बहुत बढ़िया बात है। योग है, है मतलब वर्तमान योग छप्पन वर्ष। चार वर्ष बाद माता की आयु पुत्री की आयु से तीन गुनी हो जाएगी। आप ऑप्शन से भी देख सकते हैं, चार वर्ष बाद माता की आयु पुत्री की आयु से तीन गुनी हो जाएगी, या तो ऐसे भी देख सकते हैं चार वर्ष बाद प्लस चार, माता की आयु पुत्री की आयु से तीन गुनी हो जाएगी, मतलब पुत्री एक तो माता तीन। तो चार वर्ष बाद का रेशियो दिया हुआ है, हमें वर्तमान का योग है तो हमें निश्चित राशि को भी चार वर्ष बाद लेकर चलना है, तो लेकर चलिए। वर्तमान योग छप्पन वर्ष, तो चार वर्ष बाद योग हो जाएगा छप्पन प्लस चार, चार वर्ष दो आदमी में ना जुटेगा, तो छप्पन और आठ चौसठ वर्ष। आप सोचिए कि योग हो जाएगा चौसठ वर्ष, यहाँ हो गया चार, निकालना है उनकी वर्तमान आयु, तो माता का तीन से पुत्री का एक से, सोलह चौक चौसठ, सोलह अड़तालीस वर्ष माता, सोलह वर्ष पुत्री। लेकिन ये वर्तमान नहीं निकला, ये चार साल बाद निकला। वर्तमान निकालने के लिए हमें चार माता में घटाना होगा, चार पुत्री में, तो माता हो जाएगी चौवालीस वर्ष, पुत्री हो जाएगी बारह वर्ष। वर्तमान में माता चौवालीस पुत्री बारह, तो पुत्री बारह माता चौवालीस, पुत्री बारह माता चौवालीस, लड़की बारह माता चौवालीस। ठीक है, बढ़िया है, चकाचक है। चलिए आ जाते हैं, दस तक पहुंच गए, कुछ क्वेश्चन और है, इसको लपेटते हैं तेजी से। आ जाइए क्वेश्चन नंबर ग्यारह। कहता है पिता क्या है उसके पुत्र की वर्तमान आयु से दुगनी है, है मतलब वर्तमान में पिता पुत्र से क्या है, दुगनी है, पुत्र एक तो पिता दो, इतना तो लिख ही सकते हैं। यदि उसके पुत्र की आयु अभी बीस वर्ष है तो कितने वर्ष पहले उसकी आयु उसके तीन गुनी होगी? शाबाश। देखिए इसके पहले जो भी क्वेश्चन दिया हुआ था, वर्तमान का दिया हुआ था, पाँच साल आठ साल पहले का दिया हुआ था, पुत्र या पिता पूछ रहा था। यहाँ पिता पुत्र, पिता पुत्र से दुगनी वर्तमान में है, तो कितने साल पहले तिगुनी होगा, कितने साल पहले? तो सबसे पहले अंतर सेम करेंगे, ऊपर एक का अंतर है तो नीचे एक से, नीचे दो का अंतर है तो ऊपर दो से।
पुत्र वर्तमान में बीस वर्ष का है और रेशियो के अनुसार पुत्र वर्तमान में दो है तो पुत्र की तुलना पुत्र से कितने वर्ष पहले, तो दो दूनी चार से तीन हो गया एक, या दो से एक हो गया एक, तो गुना एक से काटेंगे दस, यानी दस वर्ष पहले। यहाँ भी रेशियो से काम चल गया। पुत्र का वर्तमान दे है, पुत्र की वर्तमान की तुलना पुत्र के वर्तमान से कितना वर्ष पहले, मतलब नीचे कितना जा रहे हैं, तो एक से गुना। सब रेशियो का खेल है, रेशियो का कमाल है, सारे चैप्टर को हम लोग नास्ते नाबूद किए। ये तो रीजनिंग का एज पढ़ रहे हैं, इसके पहले हम लोग बहुत सारा क्वेश्चन बना चुके हैं मैथ वाले एज में। एक पिता अपने पुत्र से कहता है, अब देखिए इस पॉइंट्स को समझिए, यदि कोई पिता अपने पुत्र से कह रहा है कि तुम जब पैदा हुए थे हम उतना वर्ष के थे जितना वर्ष के तुम अब हुए हो, यानी पिता अभी पुत्र के दुगना उम्र के है। जैसे आप समझिए, पिता और पुत्र, जिस समय पुत्र पैदा हो रहा था तब पुत्र जीरो था, पिता एक्स वर्ष का था, लेकिन अब पुत्र एक्स वर्ष का हो गया तो पिता में भी तो एक्स बढ़ जाएगा, तो यानी एक्स हो जाएगा और ये टू एक्स हो जाएगा, मतलब काट के कितना हो जाएगा, दो अनुपात एक, यहाँ कुछ नहीं तो एक बचा। इसलिए ध्यान रखना है कि कभी भी ऐसा कंडीशन बोले कि एक पिता कहता अपने पुत्र से कि जब तुम पैदा हुए थे तब मैं तुम्हारी वर्तमान उम्र का था, यदि पिता की उम्र छत्तीस वर्ष है तो पांच वर्ष पहले, तो पिता छत्तीस वर्ष है तो पुत्र अठारह वर्ष हो जाएगा, लेकिन पुत्र बोल रहा है पांच साल पहले, पुत्र पांच साल पहले, तो अठारह में पांच घटाइए तेरह वर्ष, पुत्र पांच वर्ष पहले तेरह वर्ष का होगा। कोई पिता ये कहता है कि जब तुम पैदा हुए थे तो हम उतने वर्ष के थे जितना वर्ष के तुम अब हुए हो, यानी कि पिता अभी दुगना वर्ष का हो गया पुत्र का, तो पिता अठारह छत्तीस वर्ष है तो पुत्र अठारह वर्ष हो जाएगा, तो पुत्र का वर्तमान आयु अठारह वर्ष होगा, पूछ रहा पांच वर्ष पहले तो अठारह में से पांच गया तेरह वर्ष। यदि दस विद्यार्थियों की आयु क्रमशः तीन आठ दस तेरह ग्यारह नौ आठ सात नौ एवं ग्यारह, तो इसकी औसत आयु, इसमें क्या दिक्कत है, ये तो लॉलीपॉप है, औसत बराबर योगफल बटा संख्या कर दीजिए। क्या सबको जोड़ के सबसे भाग देने के लिए इंजीनियरिंग करना पड़ेगा, ये बताओ। जोड़ो सबको जोड़ो, तीन आठ ग्यारह दस इक्कीस और ते, तेरह चौंतीस चौंतीस ग्यारह पैंतालीस और नौ चौवन नौ आठ चौवन में आठ जोड़िएगा तो बासठ, बासठ और सात उनहत्तर, उनहत्तर में नौ जोड़िएगा तो हो जाएगा अठहत्तर, अठहत्तर में ग्यारह जोड़िए, अठहत्तर में ग्यारह जोड़िए तो उनासी, और बटा दो दो चार दो छः दो आठ दो दस, उनासी बटा दस, सॉरी अठहत्तर में ग्यारह जोड़ेंगे तो नवासी होगा, ये तो गलती होगी, नवासी, नवासी बटा दस कितना हो जाएगा, अठहत्तर में एक जोड़ेंगे तब नहीं, यहाँ ग्यारह जोड़ रहे हैं, नवासी बटा दस एट पॉइंट नाइन हो जाएगा, इसलिए जोड़ने घटाने में हड़बड़ी नहीं, एट पॉइंट नाइन औसत बराबर योगफल बटा संख्या, इसमें क्या नया करना है। चलो आ जाओ मेरे शेर बहादुरों, क्वेश्चन नंबर चौदह। कहता है माँ की आयु पुत्री की आयु की चौगुनी है, माँ पुत्री की चौगनी है, पुत्री एक तो माँ, क्या बोल क्या रहा है? माँ की आयु पुत्री की आयु की चौगनी है, पाँच वर्ष बाद है मतलब वर्तमान में। पाँच वर्ष बाद माँ की आयु पुत्री की आयु की तिगुनी होगी मतलब एक है तो तीन है। पाँच वर्ष बाद माँ की आयु पुत्री की आयु की तिगुनी हो जाएगी। बताएँ कि उस समय माँ की आयु क्या होगी? उस समय मतलब पाँच वर्ष बाद। क्या बोला माँ की आयु पुत्री की आयु की चौगुनी है है मतलब वर्तमान। पाँच वर्ष बाद माँ की आयु पुत्र की आयु की तिगुनी हो जाएगी। तो पहले तो हम अंतर सेम करेंगे। ऊपर है चार है, एक तीन का अंतर, नीचे है दो का अंतर। तो नीचे के अंतर से ऊपर गुना करिए, ऊपर के अंतर से नीचे गुना करिए। देखिए अंतर सेम हो गया होगा। चार दुनिया आठ है, दो छः का अंतर, तीन तीन नौ, तीन एक तीन छः का अंतर। वर्तमान से पाँच साल बाद जन्म पाँच की वृद्धि, हाँ आठ से नौ हो गया, दो से तीन हो गया, एक की वृद्धि। वृद्धि की तुलना वृद्धि से। बोल रहा है उस समय, बताएँ कि उस समय माँ की आयु क्या होगी, मतलब पाँच साल बाद। पाँच साल बाद माँ की आयु पूछ रहा है। तो पाँच साल बाद माँ की आयु मतलब ये नौ से गुना, नौ पचे पैंतालीस। यदि वर्तमान में माँ की आयु पूछता तो ऊपर वाला से गुना करते आठ से, पाँच साल बाद पूछ रहा है तो नीचे वाला से। जिस रेशियो से गुना करिएगा उसका निश्चित।